नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। संपूर्ण हिंदी विषय की तैयारी को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम करेंगे संपूर्ण आदिकाल से संबंधित लगभग सौ प्रश्न। संपूर्ण आदिकाल से संबंधित जब हम सौ प्रश्नों को आज की क्लास में हम करेंगे भाई, क्योंकि आप सभी को पता है निरंतर अभ्यास ही सफलता का राज है, इसलिए हम तथ्यों की बार बार रिवीजन करते हुए, प्रश्न उत्तरों का बार बार रिवाइज करते हुए हम अपनी तैयारी को आगे बढ़ा रहे हैं। तो आज की क्लास में आपको आदिकाल से संबंधित लगभग सौ प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो जल्दी जल्दी हम तथ्यों को करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि पहले हम काफ़ी बार इन तथ्यों को पढ़ भी चुके हैं। तो देख लेते हैं, शुरुआत कर लेते हैं। और जिस भी परीक्षा में हिंदी साहित्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे सभी के लिए एक क्लास मददगार साबित होगी, चाहे bpsc की परीक्षा हो या dsssb की किसी भी स्टेट में पूछी गई TGT PGT परीक्षा हो या फिर NTA NET की परीक्षा हो या फिर कोई अन्य परीक्षा हो जिसमें हिंदी साहित्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, उन सभी के लिए ये क्लास हेल्पफुल रहेगी। तो संपूर्ण आदिकाल से संबंधित जो है लगभग सौ प्रश्नों को करते हुए प्रश्न नंबर एक को हम देख लेते हैं, शुरुआत कर लेते हैं। साहित्य जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, जो यह कथन है यह किस लेखक द्वारा कहा गया है, किस विद्वान का है? तो साहित्य जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का कथन है। काफ़ी बार हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो जैसे जैसे जनता के हृदय में परिवर्तन होता है वैसे ही साहित्य में भी परिवर्तन होता है। तो प्रत्येक देश का जो साहित्य होता है वहाँ की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न नंबर दो, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किसने किया? हिंदी साहित्य इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात पूछा हुआ है भाई। तो पहले सबसे पहले सूत्रपात करने वाले विद्वान हुए थे गारसा दातासी। उसके बाद देख लेते हैं आगे, हिंदी साहित्य का इतिहास दर्शन नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? तो हिंदी साहित्य का जो इतिहास दर्शन ग्रंथ लिखा है वो किस लेखक का है? वो है, सही आंसर हो जाएगा हमारा डॉक्टर नलिन विलोचन शर्मा का। उसके बाद देखते हैं प्रश्न नंबर चार, इनमें से कौन सी पुस्तक हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है? कौन सी पुस्तक हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है? तो हिंदी साहित्य की भूमिका हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की है। एक सेकंड भाई, हिंदी साहित्य की जो भूमिका है वो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखी। हिंदी साहित्य का आदिकाल भी हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। हिंदी साहित्य का उद्भव विकास भी हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखा गया पुस्तक लिखी गई पुस्तक है, लेकिन रीति काव्य की भूमिका जो है हजारी प्रसाद की नहीं है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा, शिव सिंह सेंगर द्वारा हिंदी शिव सिंह सेंगर द्वारा रचित हिंदी साहित्य का इतिहास शिव सिंह सरोज किस वर्ष में प्रकाशित हुआ? तो शिव सिंह सेंगर द्वारा जो हिंदी साहित्य का इतिहास है वो प्रकाशित हुआ अठारह सौ तिरासी ईस्वी में। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छः, the modern vernacular literature of Hindustan के लेखक कौन माने जाते हैं? The modern vernacular literature of Hindustan के लेखक जो है जॉर्ज ग्रियर्सन है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से इतिहास ग्रंथों में किसे सही अर्थों में हिंदी साहित्य का पहला इतिहास कहा जाएगा? तो सही अर्थों में हिंदी साहित्य का पहला इतिहास जो माना जाता है वो माना जाता है निम्नलिखित इतिहास ग्रंथों में से जो ये इतिहास ग्रंथ दिए गए हैं तो इनमें कि कौन सा जो है सही अर्थों में हिंदी साहित्य का पहला इतिहास कहा जाएगा? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा भाई the modern vernacular literature of Hindustan, जो कि गारसा दातासी द्वारा लिखा गया है। उसके बाद सॉरी भाई जॉर्ज ग्रियर्सन जी द्वारा लिखा गया है। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न नंबर आठ, मिश्र बंधुओं द्वारा रचित साहित्य इतिहास का क्या नाम है? तो मिश्र बंधुओं जी द्वारा रचित जो साहित्य इतिहास ग्रंथ है उसका नाम है मिश्र बंधु विनोद। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न नंबर नौ, आचार्य रामचंद्र शुक्ल प्रणीत साहित्य इतिहास में सर्वाधिक विवादास्पद काल कौन सा रहा? सबसे अधिक विवाद काल विवादित काल कौन सा माना जाता है साहित्य इतिहास के अंतर्गत? रामचंद्र शुक्ल द्वारा देख लेते हैं। तो इसका जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आदिकाल। आदिकाल ही सबसे अधिक विवाद विवादास्पद काल माना जाता है। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या दस, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास के लेखक कौन है? तो हिंदी साहित्य के आलोचनात्मक इतिहास के लेखक रहे हैं डॉक्टर रामकुमार वर्मा। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न नंबर हमारा है ग्यारह, ग्यारह प्रश्न नंबर देख लेते हैं भाई। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने अपने इतिहास की समय सीमा क्या रखी? तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने जो अपना हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ है उसकी जो समय सीमा रखी वो रखी है छः सौ तिरानवे से लेकर के छः सोलह सौ तिरानवे ईस्वी तक। उसके बाद हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास आप सभी को पता है गणपति चंद्रगुप्त जी का है। उसके बाद देख लेते हैं इसमें से प्रवृत्ति के आधार पर किया गया नामकरण कौन सा है? तो प्रवृत्ति के आधार पर वहाँ की प्रवृत्ति यानी कि वहाँ की जो विशेषताएं हैं जिस काल की, तो प्रवृत्ति के आधार पर नामकरण इनमें से कौन सा का नामकरण किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा रीतिकाल। रीतिकाल जो है प्रवृत्ति, सॉरी भाई, आदिकाल, आदिकाल हमारा सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि प्रवृत्ति के आधार पर जो नामकरण दिया गया, जैसे कि वीर गाथा काल कहा रामचंद्र शुक्ल ने, वीर गाथा काल, क्योंकि वहाँ की प्रवृत्ति को दे, चारण कवियों की वीरता को देखते हुए उनके युद्धों में जो राजाएं थी, रा, राजा राजाओं की जो ने जैसे वे शिकार करने जाते थे या युद्ध करते थे, तो जो इतिहास जो लेखक थे वे राजाओं के साथ साथ रहते थे, तो उनकी प्रवृत्ति को देखते हुए उन्होंने आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल का जो नाम नामकरण है वीर गाथा काल नाम दिया है, वीर गाथा काल। तो इसी प्रकार इन्होंने प्रवृत्ति के आधार पर नाम दिया है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न, रीतिकाल को अलंकृत काल की संज्ञा किसने दी? तो रीतिकाल को अलंकृत काल कहने वाले रहे मिश्र बंधु। शुक्ल जी ने आदिकाल का नामकरण क्या किया है? तो शुक्ल जी ने आदिकाल का जो नामकरण है वो वीर गाथा काल कहा है, जो कि प्रवृत्ति के आधार पर दिया था। किस इतिहास लेखक ने हिंदी साहित्य का प्रारंभ एक हज़ार पचास विक्रमी संवत से स्वीकार किया है? तो किस हिंदी साहित्य लेखक ने जो हिंदी साहित्य का जो प्रारंभ है उसका जो समय है एक हज़ार पचास से स्वीकार किया है, वो लेखक माने जाते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। राम, रा, रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार जो आदिकाल का समय एक हज़ार पचास विक्रमी संवत माना है। उसके बाद देख लेते हैं आगे। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर सत्रह, शुक्ल जी ने आधुनिक काल का नाम क्या रखा है? तो शुक्ल जी ने आधुनिक काल का नाम जो गद्य काल कहा है। उसके बाद शुक्ल की जो कालों का नामकरण किस आधार पर किया? अभी हमने पढ़ा था प्रवृत्ति के आधार पर उन्होंने जो है प्रवृत्ति को प्रधानता दे करके कालों का नामकरण किया है। आदिकाल को संधि या चारण काल कहने वाले विद्वान कौन है? तो रामकुमार वर्मा ने आदिकाल को संधि या चारण काल नाम दिया है। संधि और चारण काल कुछ उसके कुछ आगे का भाग जो है संधि काल उन्होंने माना, जो है बाद का आदिकाल के जो बाद की समय सीमा उन्होंने चारण काल कहा है। इस प्रकार संधि और चारण काल नाम दिया है रामकुमार वर्मा ने। केवल चारण काल पूछ लिया जाए, आदिकाल को चारण काल किसने कहा है? तो ग्रियर्सन ने। ग्रियर्सन ने जो है आदिकाल को चारण काल नाम दिया है, ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न नंबर बीस हमारा देख लेते हैं। डॉक्टर रामकुमार वर्मा के काल विभाजन में हिंदी साहित्य का प्रारंभ कब से कब प्रारंभ कब से माना जाता है? तो रामकुमार वर्मा के अनुसार जो है हिंदी साहित्य का जो प्रारंभ काल है वो माना जाता है एक सेकेंड भाई, तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा भाई हमारा 750 विक्रमी संवत से, क्योंकि रामकुमार वर्मा ने जो है 750 विक्रमी संवत से आदिकाल के अंतर्गत जो संधिकाल की संज्ञा दी, उन्होंने संधिकाल का समय माना 1000 ईस्वी तक, और फिर 1000 ईस्वी से लेकर के 1375 ईस्वी तक उन्होंने जो है जो चारण काल की संज्ञा दी आदिकाल के नाम को। तो इसलिए जो है 750 विक्रमी संवत से माना जाएगा रामकुमार वर्मा के अनुसार हिंदी साहित्य का प्रारंभ। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा बी। डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने आधुनिक काल का प्रारंभ कब से माना? आधुनिक काल का पूछा हुआ है तो अठारह सौ सत्तावन से डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने आधुनिक काल का प्रारंभ माना। हिंदी साहित्य के प्रथम कालखंड को बीजवपन काल नाम किसने दिया? तो महावीर प्रसाद द्विवेदी ने। उसके बाद हिंदी साहित्य के आदि काल को प्रारंभिक काल मानने वाला माल विद्वान जो है वे है मिश्र बंधु। इसमें आंसर हमारा मिश्र बंधु ही होगा, क्योंकि प्रारंभिक काल और आरंभिक काल गणपति चंद्रगुप्त और मिश्र बंधुओं ने माना है। तो देख लेते हैं आगे प्रश्न होगा हमारा चौबीस। चौबीस प्रश्न में हम देखते हैं सिद्ध और सामंतों की जो प्रधानता के कारण हिंदी साहित्य के आदिकाल को किसने सिद्ध सामंत काल कहा है? तो सिद्ध सामंत काल कहने वाला जो विद्वान है वे है राहुल सांकृत्यायन। राहुल सांकृत्यायन ने जो है आदिकाल को सिद्ध सामंत काल की संज्ञा दी है। उसके बाद बात करें आगे, राहुल सांकृत्यायन हिंदी का पहला कवि किसे मानते हैं? तो राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी का पहला कवि जो है सरहपा को माना है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें आगे, अगला प्रश्न हमारा, हिंदी का पहला ग्रंथ पहली रचना कौन सी मानी जाती है? हिंदी की पहली रचना मानी जाती है, हिंदी की पूछी हुई है पहला ग्रंथ या पहला पहली रचना जो है देवसेन द्वारा रचित सर्वाकाचार को मानी जाती है, जो जिसका समय नौ सौ तैंतीस ईस्वी माना जाता है। बढ़ते हैं आगे, अगला जो हमारा प्रश्न है सर्वाकाचार के रचयिता कौन है? तो सर्वाकाचार के रचयिता देवसेन है। उसके बाद सर्वाकाचार की रचना कब हुई? तो नौ सौ तैंतीस ईस्वी। जगनिक द्वारा रचित वीर रस प्रधान ग्रंथ का नाम बताइए। तो जगनिक ने जो है परमार रासो, जिसको आल्यखंड नाम से भी जाना जाता है। आल्यखंड किस रचना का लोकप्रिय नाम है? तो आल्यखंड जो है परमार रासो का लोकप्रिय नाम है, जो कि जगनिक द्वारा लिखा गया। पृथ्वीराज रासो के विषय में कौन सी धारणा अधिक उपयुक्त है? तो पृथ्वीराज रासो जो है अर्ध प्रमाणिक माना जाता है। वैसे तो किसी विद्वान ने प्रमाणिक भी माना है, किसी विद्वान ने इसे जो है अप्रमाणिक भी माना है, और किसी ने इस जाली ग्रंथ भी संज्ञा दी है, लेकिन जो है पृथ्वीराज रासो को जो है अर्ध प्रमाणिक माना है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने।
हजारी प्रसाद, क्योंकि उन्होंने कहा है पृथ्वीराज का जो कुछ भाग, जो पूर्व का भाग है वो काल्पनिक है और उत्तर का भाग ऐतिहासिक है, इसलिए आधा जो है, आधे कुछ प्रमाण मिले हैं और कुछ प्रमाण नहीं मिले तो अर्ध प्रमाणिक की संज्ञा दी है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। उसके बाद बात करें आगे, प्रश्न नंबर हमारा देख लेते हैं भाई, पर चलो देख लेते हैं प्रश्न कोई पढ़ लेते हैं। प्रश्न बिसल देवरासों का प्रधान रस बताइए। तो बिसल देवरासों का प्रधान रस आप सभी को पता है श्रृंगार रस है। उसके बाद निम्नलिखित में से हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे माना जाता है? तो पृथ्वीराज रासो को हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। पृथ्वीराज रासो का वृहत रूपांतरण में कुल कितने सर्ग समय मिलते हैं? तो इसमें जो है उन, उन, उनहत्तर जो है हमें सर्ग व समय देखने को मिलते हैं। गोरखबानी के संपादक कौन है? तो गोरखबानी के जो संपादक है वो पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल जी रहे हैं। उसके बाद नारी निंदा किस संप्रदाय में मिलती है? तो नारी निंदा हमें जो है नाथ संप्रदाय में देखने को मिलती है। इनमें से नाथ संप्रदाय में क्या नहीं है? गुरु की महिमा बिल्कुल है, नारी की निंदा बिल्कुल है। उसके बाद देख लेते हैं आगे, इंद्रिय निग्रह और गृहस्थों का आदर, गृहस्थों का आदर इसमें नहीं है। तो देख लेते हैं, सही आंसर हो जाएगा हमारा डी। उसके बाद प्रश्न नंबर अड़तीस, प्रश्न नंबर अड़तीस को जब हम देखते हैं तो वर्ण रत्नाकर के रचयिता कौन माने जाते हैं? तो वर्ण रत्नाकर के जो रचयिता हुए हैं ज्योतिश्वर ठाकुर। उसके बाद प्रश्न नंबर हमारा उनतालीस, इनमें से कौन सा आदिकाल का ग्रंथ नहीं है? तो प्राकृत पैंगलम, खुसरो की पहेलियाँ, विद्यापति की पदावली और जो है पद्मावत। इनमें से जो है संस्कृत में लिखा गया प्राकृत पैंगलम, जो कि लक्ष्मीधर की रचना है, जिसमें छंदों को बताया है। तो देख लेते हैं, आंसर हो जाएगा हमारा ए। सॉरी भाई, sorry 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 sorry, एक सेकेंड। वैसे तो प्राकृत पैंगलम आदिकाल की का ही ग्रंथ माना जाएगा। सही आंसर हो जाएगा हमारा पद्मावत, क्योंकि पद्मावत जो है जायसी जी द्वारा लिखा गया, जो कि सूफी कवि जायसी जो है भक्ति काल के अंतर्गत आते हैं। थोड़ा ध्यान नहीं रहा, पता नहीं जल्दी जल्दी में जो है थोड़ा माइंड कहाँ चला जाता है। तो देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर हमारा चालीस, विद्यापति पदावली की रचना किस भाषा में हुई? तो विद्यापति की जो पदावली की रचना है वो मैथिली भाषा में हुई। इनकी कीर्तिलता और कीर्ति पताका अवहट्ट भाषा में लिखी गई। आदिकाल में खड़ी बोली का प्रयोग किस कवि ने किया? तो खड़ी बोली का जो प्रयोग है वो आदिकाल के अंतर्गत अमीर खुसरो ने किया। जैन धर्म का संबंध इनमें से किस कवि से नहीं है? तो जैन धर्म का जो संबंध है इनमें किस कवि से का से नहीं है, ये आपको बताना है। तो स्वयंभू, धनपाल और जोइंदु और विद्यापति, इनमें से जैन धर्म के कवियों में कौन शामिल नहीं है, यानी ये पूछा हुआ है। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा विद्यापति। उसके बाद देख लेते हैं आगे, भविष्यत कहा के रचनाकार का नाम बताइए। तो भविष्यत कहा जो रचना है वो धनपाल की है। उसके बाद इनमें से कौन सा ग्रंथ शिलाओं पर लिखा गया? तो शिलाओं पर लिखा गया जो ग्रंथ है वो राहुल वेल है, जो कि एक चंपू काव्य है। चंपू का मतलब होता है गद्य व पद दोनों में लिखा जाने वाला रचना, गद्य और पद दोनों में लिखी गई है। शिलाओं पर यानी पत्थरों पर लिखा जाने वाला ये ग्रंथ है। उसके बाद जिसके जो कवि है वे है रोड़ा कवि, ये भी आपको ध्यान रखना है। एक कवि हुए हैं रोड़ा कवि ने जो है राहुल वेल की रचना की है। प्रथम शिला ऊपर लिखा जाने वाला ग्रंथ माना जाता है। उसके बाद बात करें आगे, मैथिली हिंदी में रचित गद्य रचना का नाम बताइए। तो मैथिली हिंदी में जो रचित है वो गद्य रचना पूछी हुई है इसमें, तो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि मैथिली में पदावली की भी रचना की है, पदावली जो है काव्य खंड है ना कि गद्य रचना। तो इसका हमारा सही आंसर हम मानेंगे वर्ण रत्नाकर को। वर्ण रत्नाकर जो है गद्य में लिखा गया। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर छियालीस, पृथ्वीराज रासो में सर्वाधिक विवादास्पद कौन सा माना जाता है? तो सबसे जो विवाद को विवादों में रहा वो उनकी ऐतिहासिकता है। बढ़ते हैं आगे, पाड़ू दोहा के रचयिता, पाड़ू दोहा जो रचना है उसके रचयिता माने गए हैं राम सिंह। राम सिंह की जो रचना है पाड़ू दोहा। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न नंबर अड़तालीस, निम्नलिखित में से किस रासो काव्य में श्रृंगार रस की प्रधानता है? तो इनमें से जो है आप सभी को पता है बिसल देव रासो काव्य में श्रृंगार रस की हमें प्रधानता देखने को मिलती है। राहुल सांकृत्यायन द्वारा संपादित दोहा कोश में किस कवि की रचनाएं संपादित है? तो दोहा कोश के अंतर्गत जो राहुल सांकृत्यायन द्वारा संपादित दोहा कोश है उसमें जो है सरहपा की रचनाएं संकलित हैं। बढ़ते हैं आगे, बढ़ अगला प्रश्न हमारा, आदिकाल में रचित काव्य सर्वाधिक किस साहित्य में रचे गए? तो सर्वाधिक काव्य आदिकाल में जो है जैन साहित्य में रचे गए। बढ़ते हैं आगे, रचित काव्य किस छंद में अधिक लिखे गए? तो सॉरी भाई, चरित काव्य जो है किस छंद में अधिक लिखे गए ये आपको बताना है। तो चरित काव्य जो है सबसे अधिक लिखे गए इसका आंसर हो जाएगा हमारा सबसे अधिक चरित काव्य हमारे लिखे गए दोहा चौपाई में। ये भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि इम्पोर्टेंट प्रश्न है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर बावन, जैन साहित्य में रामकथा किस ग्रंथ जैन साहित्य में जो रामकथा है किस नाम से स्वयंभू द्वारा लिखी गई? तो जैन साहित्य में रामकथा जो है पौमचरिव नाम से जो है स्वयंभू जी द्वारा लिखी गई, जिसमें जो रामकथा लिखी थी रामचरितमानस में उसमें सात कांडों को दर्शाया था, लेकिन इस पौमचरिम जो रचना है इसमें केवल पांच ही कांड है, पांच कांड तिरासी संधियाँ। ये आपको ध्यान रखना है, कई बार पूछी जाती है, तिरासी संधियाँ है इसमें। इस प्रकार आपको एक एक प्रश्नों को बिल्कुल एनालिसिस करते हुए बार बार उनको रिवाइज करते हुए याद कर लेना है। आगे देख लेते हैं विद्यापति पदावली में किस रस की प्रधानता है? तो विद्यापति पदावली में हमें जो है श्रृंगार रस की प्रधानता देखने को मिलती है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, वैसे तो आदिकाल का अगर जो प्रधान रस पूछ लिया जाए तो वीर रस हम कहेंगे, लेकिन जो पदावली की रचना है वो उसका प्रधान रस पूछ लिया जाए तो श्रृंगार रस। बढ़ते हैं आगे। इनमें से आदिकाल के अंतिम चरण में सुप्रसिद्ध कवि कौन सा माना जाता है? तो आदिकाल का जो अंतिम चरण है उसमें सुप्रसिद्ध कवि आपको पता ही है अमीर खुसरो जी रहे हैं। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर हमारा प्रश्न संख्या नंबर हमारी साठ देख लेते हैं। ऐसे रासो ग्रंथों के रचनाकार का नाम बताइए। कम समय में अधिक प्रश्नों को करने की कोशिश करते हैं भाई हम, इसलिए थोड़ा कम एक्सप्लेनेशन के साथ प्रश्नों को कर रहे हैं ताकि अधिक से अधिक प्रश्नों की हम बार बार रिवीजन हो सके, क्योंकि प्रश्न उत्तरों के साथ आपके जो है सभी तथ्य क्लियर होते चले जाएंगे। इसलिए मैं एक प्रश्न पर अधिक थोड़ा सा जो एक्सप्लेन नहीं कर रही, इसलिए क्योंकि हमारी जो है विद एक्सप्लेनेशन के साथ प्रश्नों की एक सीरीज भी चली हुई है जिसमें हम जो है विद एक्सप्लेनेशन के साथ प्रश्नों को करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ा रहे हैं। तो देख लेते हैं, ऐसे रासो ग्रंथ का रचनाकार का नाम बताइए जिसकी रचना अजमेर के शासक से संबंधित है। तो अजमेर के शासक से संबंधित किस रासो ग्रंथ की रचना है रही है? ये रही है नरपति जी नाल्य की। नरपति, एक सेकंड भाई, अजमेर के शासक से संबंधित जो रचना है, एक सेकंड भाई, वो नरपति नाल्य जी की है, जो बीसलदेव इसके रचना का नाम है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर इकसठ, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी रासो शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से मानते हैं? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने रासो शब्द की उत्पत्ति रासक से मानी है। अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग शब्दों से रासक शब्द की उत्पत्ति मानी है, ये आपको पता ही है। रासायन से मानने वाले विद्वान हुए हैं रामचंद्र शुक्ल जी। किस कवि को अभिनव जयदेव की उपाधि मिली है? तो अभिनव जयदेव की उपाधि मिली है विद्यापति को। कवि कंठाभरण, अभिनव जयदेव जयदेव आदि नामों से विद्यापति को जाना जाता है। कौन सी रचना जो है शालिभद्र सूरी जी की नहीं है? शालिभद्र सूरी की इनमें से कौन सी रचना नहीं है? बुद्धि रास, भारतीय बाहुबली रास, पंच पांडव चरित रास और चंद्रवाला रास। तो चंद्रवा इनमें से जो है सही आंसर हमारा इसका हो जाएगा चंद्रबाला रास। चंद्रबाला रास जो है आसगो की है। बढ़ते हैं आगे। विद्यापति किस के किस मत के अनुयायी थे? तो विद्यापति जो है किस मत के अनुयायी थे? विद्यापति शैव थे। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न नंबर हमारी सिक्सटी फाइव, विद्यापति किस नरेश के दरबार में रहते थे? विद्यापति जो है किस नरेश के दरबार में रहते थे? ये रहते थे शिव सिंह, शिव सिंह के दरबार में रहते थे विद्यापति। उसके बाद देख लेते हैं आगे। खुमान रासों की प्रमाणिक प्रति जो है संग्रहित की गई, खुमान रासों की प्रमाणिक प्रति संग्रहित की गई कहाँ पर, ये आपको बताना है। ये पुणे संग्रहालय में, मथुरा संग्रहालय में, जयपुर संग्रहालय में। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा पुणे संग्रहालय में। बिसल देव रासों में कुल कितने ग्रंथ है? तो बिसल देव रासों में जो है आपको कितने ग्रंथ देखने को मिलेंगे? कि सॉरी भाई, कित बिसल बिसल देवरासों में कितने छंद देखने को मिलेंगे ये आपको बताना है। तो बिसल देवरासों में जो हमारे छंदों की संख्या है वो है 128। कहीं कहीं आपको जो है 125 भी आपको परीक्षा में जो है किसी किसी बुक में 125 भी देखने को मिलेंगे। तो 128 या 125 में से आपको एक ही ऑप्शन मिलेगा। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न नंबर हमारी 68, निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक रचना मानते हैं? तो अर्ध प्रमाणिक रचना मानने वाले जो विद्वान हुए हैं इनमें से हजारी प्रसाद द्विवेदी हुए हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी, सुनीति कुमार चटर्जी और मुनि जिन विजय, इन तीनों विद्वानों ने जो है पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक माना और मोहनलाल पांडे ने जो है प्रमाणिक माना और कविराज श्यामल ने जो है इन्हें अप्रमाणिक माना। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न हमारा, चार्ल्स इलियट ने इनमें से किस ग्रंथ का प्रकाशन किया? तो चार्ल्स इलियट्स द्वारा जो ग्रंथ का प्रकाशन कराया गया वो कराया कराया गया। सही आंसर हो जाएगा हमारा आलय खंड का। चार्ल्स इलियट ने जो है आलय खंड का प्रकाशन कराया गया किया। उसके बाद बात करें आगे, एक सेकंड भाई, चार्ल्स इलियट ने भाई पृथ्वी इसको परमाल रासो ग्रंथ को आलय खंड नाम से प्रकाशित कराया। आलय खंड कई बार ये भी पूछा जाता है कि किस नाम से परमाल रासो को चार्ल्स इलियट्स ने प्रकाशित कराया, तो आलय खंड नाम से प्रकाशित कराया और किस सन में, 1865 में, ये भी आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, जैन मत का जो प्रचार भारत में किस राज्य में सर्वाधिक था, तो आप सभी को पता है जैन जैन मत का जो प्रचार प्रसार है वो सबसे अधिक भारत में हमें महाराष्ट्र में देखने को मिला। उसके बाद देख लेते हैं आगे, आंसर हो जाएगा हमारा बी, महाराष्ट्र। आदिकाल की राजनीतिक पृष्ठभूमि, आदिकाल की जो राजनीतिक पृष्ठभूमि की जब हम बात करें तो हमारा आंसर होगा जो है बी, हर्षवर्धन साम्राज्य का पतन। बढ़ते हैं आगे, हिंदी साहित्य के आदि कवि सरहप्पा का जो समय है राहुल संस्कृत्यायन ने क्या माना? हिंदी साहित्य के आदि कवि जो आदि का आदि कवि माने जाते हैं सरहप्पा, उसका जो समय है राहुल संस्कृत्यायन जी ने माना है सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी। आंसर हो जाएगा हमारा सत्रह सौ उनहत्तर। बढ़ते हैं आगे, हिंदी मुक्तक काव्य परंपरा का सबसे प्रिय छंद आदिकालीन साहित्य की देन माना जाता है, तो किस की देन माना जाता है? हिंदी मुक्तक काव्य परंपरा का जो सबसे प्रिय छंद है वो माना जाता है। सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? हमारा हो जाएगा दोहा। तो दोहा इसका सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे, हिंदी के कुछ विद्वानों ने गणपति चंद्रगुप्त शालिभद्र सूरी का जो हिंदी का पहला कवि माना है, किस इसकी प्रसिद्ध रचना कौन सी है? तो गणपति चंद्रगुप्त जी द्वारा शालिभद्र सूरी हिंदी का पहला कवि माना गया, तो शालिभद्र सूरी जी की पहली रचना मानी जाती है। कौन सी मानी जाती है शालिभद्र सूरी की पहली रचना, ये आपको बताना है। तो भारतीय बाहुबली रास शालिभद्र सूरी की प्रथम रचना मानी जाती है। बढ़ते हैं आगे, अब्दुल रहमान रचित कौन सा ग्रंथ है जो आदिकालीन साहित्य में वियोग श्रृंगार की सर्वश्रेष्ठ रचना माना मानी जाती है? तो अब्दुल रहमान जो द्वारा रचित ग्रंथ का नाम है संदेश रासक, जो वियोग श्रृंगार की सर्वश्रेष्ठ रचना मानी जाती है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न नंबर छिहत्तर, सेवेंटी सिक्स देख लेते हैं। दोहा काव्य परंपरा का प्रारंभ छठी शताब्दी की रचना परमात्म प्रकाश और योगसार से माना जाता है। इस किसकी रचनाएं है? परमात्म प्रकाश और योगसार जो रचना है वे किसकी है? वे है जो इंदु की। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न नंबर सेवेंटी सेवन, रास काव्य परंपरा के अंतर्गत आने वाले उपदेश रसायन रास के रचयिता कौन माने जाते हैं? तो रास काव्य परंपरा के अंतर्गत आने वाले जो उपदेश रसायन जो रचना है इस ग्रंथ के रचनाकार माने जाते हैं जिनदत्त सूरी। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर अठहत्तर, विसलदेव रासो मूलतः एक काव्य है। विसलदेव रासो मूलतः एक किस प्रकार का काव्य है ये आपको पता ही है। विसलदेव रासो जो है एक गेय काव्य है, गाए जाने वाला काव्य है। उसके बाद बात करें आगे, कौन सा रासो ग्रंथ केवल कौन सा रासो ग्रंथ केवल सर्जना सूचना रूप में उपलब्ध है? तो उसका कोई पुस्तकार रूप आज तक उपलब्ध अनुपलब्ध है, यानी उपलब्ध नहीं हुआ है। कौन सा ग्रंथ ऐसा है जो केवल सूचना रूप में अभी तक उपलब्ध हुआ है, ना कि उसका कोई जो प्रमाणिक रूप से हमें मिला है प्रमाण, तो वो ग्रंथ हो जाएगा हमीर रासो। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अस्सी, आल्य और उदल नाम के वीर सरदारों की वीरतापूर्ण लड़ाइयों और युद्धों का अत्यंत प्रभावशाली वर्णन निम्नलिखित में से किसमें देखने को मिलता है? तो परमाल रासों में हमें देखने को मिलता है। दो वीर योद्धाओं का वीरता का वर्णन हमें देखने को मिलता है, एक आल्य और एक उदल, दो वीर सरदारों की जो वीरतापूर्ण रचना मानी जाती है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न नंबर इक्यासी, रासो ग्रंथ परंपरा का सर्वाधिक प्रसिद्ध लेकिन उतना ही विवादास्पद काव्य ग्रंथ कौन सा माना जाता है? रासो ग्रंथ परंपरा का जो सर्वाधिक विवादित जो प्रसिद्ध ग्रंथ है वो कौन सा माना जाता है? वो माना जाता है पृथ्वीराज रासो। पृथ्वीराज रासो जो है रासो परंपरा में सर्वाधिक विवादास्पद ग्रंथ माना गया है। परमाल रासो नहीं भाई, सॉरी, पृथ्वीराज रासो। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बयासी, पृथ्वीराज रासो की भाषा निम्नलिखित में से क्या है? तो पृथ्वीराज रासो की अगर हम भाषा की बात करें तो पृथ्वीराज रासो की भाषा इस ऑप्शन के अनुसार हम जो है उसकी भाषा हम मिश्रित लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पर भी मिश्रित का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर इस ऑप्शन के में जो है मिश्रित न दे करके कोई और अन्य ऑप्शन दे दिया जाता या इनमें से कोई नहीं लगा दे दे देते, या फिर जो है उप, उपयुक्त सभी बोल देते तो हम उपयोग सभी पर भी लगा देते, लेकिन अगर इनमें से इसके अलावा खड़ी बोली लिख देते या कोई और अन्य भाषा लिख देते, जैसे कि अरबी लिख दे, अरबी के शब्द भी प्रयोग हुए हैं भाई इसमें, तो मिश्रित पृथ्वीराज रासो की जो ये भाषा है ये मिश्रित है, क्योंकि डिंगल अपभ्रंश प्लस अपभ्रंश, एक सेकेंड भाई, डिंगल का मतलब आप सभी को पता है, अपभ्रंश प्लस राजस्थानी भाषा होती है, अपभ्रंश प्लस राजस्थानी। और पिंगल का मतलब होता है अपभ्रंश प्लस ब्रज, तो पिंगल होती है अपभ्रंश प्लस ब्रज, अपभ्रंश प्लस राजस्थानी, तो राजस्थानी भाषा तो आएगी ही इसमें, डिंगल भाषा भी है, जैसे अपभ्रंश भाषा के शब्द भी मिलते हैं और राजस्थानी भाषा भी हमें देखने को मिलती है। पिंगल भी यानी कि अपभ्रंश प्लस ब्रज भाषा भी देखने को मिलती है पृथ्वीराज रासो में। और उसके बाद जो है सही आंसर हो जाएगा हमारा मिश्रित। पढ़ते हैं आगे, पृथ्वीराज रासो के सर्गों को क्या कहा जाता है? तो पृथ्वीराज रासो के सर्गों को जो है समय का नाम दिया गया है, समय कहा गया है पृथ्वीराज रासो के सर्गों को। देख लेते हैं प्रश्न नंबर 84, निम्नलिखित में से कौन सी रचना आदिकालीन लोक साहित्य की श्रेणी में नहीं रखी जा सकती? तो आदिकालीन लोक लोक साहित्य की श्रेणी में निम्नलिखित में से कौन सी रचना नहीं रखी जा सकती, ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोहा कोश। ये जो है सिद्धों सिद्ध कवि जो है सरहप्पा जी की रचना है, सिद्धों के अंतर्गत आएगी सिद्ध साहित्य में। बढ़ते हैं आगे, बौद्ध धर्म के किस तत्व के प्रचारार्थ सिद्धों के लोक भाषा में साहित्य रचना की गई? तो ये आपको बताना है। इसका आंसर हो जाएगा हमारा व्रजयान शाखा से। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न नंबर छियासी, सिद्ध कवियों ने अपनी रचनाओं में अपने सिद्धांतों का प्रतिपादन जिस गुण या प्रतीकात्मक भाषा में किया वह है, वह किस प्रकार की भाषा मानी जाती है? तो वह एक जो है सांकेतिक भाषा मानी गई है। उसके बाद देख लेते हैं, सिद्ध व नाथ साहित्य का जो विषय शैलीगत प्रभाव प्रवृत्ति किस काल के साहित्य पर लक्षित होता है? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा भारतेंदु युगीन कालीन या रीतिकालीन या भक्तिकालीन या छायावादी कालीन। तो इसका आंसर हमारा भाई हो जाएगा भक्तिकालीन। उसके बाद बात करें आगे, चारिया पद है। चारिया पद एक प्रकार का जो है वो बौद्धों का एक ग्रंथ माना जाता है। बढ़ते हैं आगे, जो एक सेकंड, बौद्धों द्वारा का जन सिद्धों की आचार संहिता बौद्धों का एक ग्रंथ है भाई चारिया पद। पढ़ते हैं आगे, अगला जो प्रश्न हमारा, जैन और नाथ कवियों द्वारा रचित कवियों का सर्वोपरि उद्देश्य माना जाता है। तो जैन और नाथ कवियों द्वारा रचित सर्वो जो काव्यों का सर्वोपरि उद्देश्य क्या रहा है ये आपको बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा धर्मोपदेश। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा नब्बे, नाथ साहित्य के सर्वाधिक समर्थक व लोकप्रिय हठयोगी थे कौन थे? नाथ साहित्य के सर्वाधिक समर्थक व लोकप्रिय हठयोगी वे माने जाते हैं। सर्वाधिक लोकप्रिय पूछा हुआ है तो भाई गोरखनाथ को हम मानेंगे, क्योंकि गोरखनाथ सर्वाधिक लोकप्रिय नाथ में संतों में शामिल है। जो मत्स्येंद्र नाथ से प्रवर्तक माने जाते हैं, लेकिन जो गोरखनाथ के जो गुरु का नाम है वो मत्स्येंद्र नाथ है, लेकिन मत्स्येंद्र नाथ से भी अधिक जो वे प्रसिद्ध हुए वे गोरखनाथ जी रहे हैं। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर इक्यानवे, निम्नलिखित में से कौन सा नाम नाथ पंथी साधकों में शामिल नहीं है? इनमें से नाथपंथी साधकों में शामिल आप सभी को पता है कन्हप्पा जी नहीं है, क्योंकि नाथ कन्हप्पा जो है सिद्धों में शामिल है। ये आपको बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है जैन साहित्य की सर्वाधिक लोकप्रिय काव्य शैली कौन सी रही है? तो जैन साहित्य की जो सर्वाधिक लोकप्रिय काव्य शैली रही है वो रही है आचार। उसके बाद बात करें आगे, अमीर खुसरो किस प्रसिद्ध सूफी संत के शिष्य माने जाते हैं? तो अमीर खुसरो जो है निजामुद्दीन औलिया के प्रमुख शिष्य माने जाते हैं। उनके जो निजामुद्दीन औलिया की मृत्यु पर उन्होंने ये दोहा भी कहा था कि गोरी सोवे सेज पर मुख पर डाले केस चर खुश घर खुसरो आपने। इस प्रकार से जो एक दोहा है ये अमीर खुसरो जी के संबंध में प्रसिद्ध हैं। बढ़ते हैं आगे, जो कि इन्होंने अपने गुरु निजामुद्दीन औलिया की मृत्यु पर कहा था। बढ़ते हैं आगे, पहेलिया मुकरियों के अतिरिक्त खुसरो के अन्य ना किस ना काव्य को अपनाया है? पहेलिया मुकरियों के अतिरिक्त खुसरो ने और अन्य किस काव्य रूप को अपनाया है ये आपको बताना है। तो इन्होंने जो है अमीर खुसरो ने जो है इसके साथ साथ गजल को भी अपनाया है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न नंबर पिचानवे, विद्यापति के अतिरिक्त मैथिली भाषा का एक अन्य नाम कौन सा है? विद्यापति के अतिरिक्त मैथिली भाषा का जो अन्य प्रसिद्ध कवि कौन सा माना जाता है? विद्यापति के अतिरिक्त तो जो मैथिली भाषा के प्रसिद्ध कवि रहे हैं वे कौन माने जाते हैं? इसका आंसर आपको बताना है। तो वे हुए हैं उमापति। पढ़ते हैं आगे, उक्ति व्यक्ति प्रकरण एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है। उक्ति व्यक्ति प्रकरण जो महत्वपूर्ण ग्रंथ है वो किस प्रकार का है? ये एक इतिहास ग्रंथ माना जाता है। सॉरी भाई, उक्ति व्यक्ति प्रकरण जो है, एक सेकेंड, इसका आंसर हो जाएगा इतिहास का, यानी कि व्याकरण के इतिहास का वर्णन है इसमें, तो सही आंसर हमारा व्याकरण हो जाएगा। तो ये जो ग्रंथ है दामोदर शर्मा जी का व्याकरण के इतिहास का ग्रंथ सत्रहवीं शताब्दी का माना जाता है। तो ये एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है व्याकरण का। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर 97, सत्तानवे। तो वर्ण रत्नाकर एक है, वर्ण रत्नाकर जो है एक ये ग्रंथ जो वर्ण रत्नाकर है ये जो है एक प्रकार से शब्दकोश है ज्योतिश्वर ठाकुर का। उसके बाद देख लेते हैं आगे 98, स्वयंभू रचित पवनचरिव ने किस कथा को आधार बनाया है? तो स्वयंभू जी द्वारा रचित पवनचरिव जो है एक राम कथा पर आधारित काव्य है। तो राम कथा को आधार बनाया है रामायण को। बढ़ते हैं आगे, भक्ति की जो समय अवधि है भक्ति काल की में जन्म से लेकर आदिकाल की श्रेणी में रखा गया है। भक्ति काल के जो समय अवधि में जन्म से लेकर आदिकाल की श्रेणी में रखा जाने वाला ऐसा कवि कौन सा माना जाता है? तो सही आंसर हमारा हो जाएगा। तो देख लेते हैं कवियों के नाम, जगनिक, विद्यापति, मधुकर या भटकेदार। तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा विद्यापति। यानी कि जन्म जो है भक्ति काल में, भक्ति काल के अंतर्गत भी आते हैं ये कवि, और जो है हमारे आदि भक्त और आदिकाल के अंतर्गत भी हमें जैसे उनके जो विद्यापति की पदावली और कीर्तिलता, कीर्ति पताका आदि जो रचनाएं हमें देखने को मिलती है। बढ़ते हैं आगे, पृथ्वीराज रासो का मुख्य रस वीर होते हुए भी इसका सहयोगी रस कौन सा माना जाता है? वैसे तो मुख्य रस अगर पूछ लिया जाए पृथ्वीराज रासो का मुख्य रस वीर रस है, लेकिन सहयोगी रस के रूप में हमें देखना है तो श्रृंगार रस इसका सहयोगी रस है पृथ्वीराज रासो के अंतर्गत। इस प्रकार से आज की क्लास में हमने जो है सौ प्रश्नों को कंप्लीट कर लिया है आदिकाल से संबंधित। बाकी बचे हुए प्रश्नों को हम जो है आगे आने वाली क्लासों में कंप्लीट कर लेंगे। इसी प्रकार हम जो है पीछे के तथ्यों को रिवाइज करते हुए बार बार प्रश्नों का अभ्यास करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ा रहे हैं संपूर्ण हिंदी साहित्य से संबंधित। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। इसी प्रकार हर रोज़ हिंदी विषय से संबंधित आपको जो है इम्पोर्टेंट तथ्यों के साथ महत्वपूर्ण क्लास मिलती रहेगी। अधिक से अधिक प्रश्नों का अभ्यास हम करते हुए चल रहे हैं और साथ ही जो है कंटेंट को भी धीरे धीरे आगे बढ़ाते हुए आगे बढ़ रही है। तो आपको प्रश्न अच्छे लगते हैं, क्लास अच्छी लगती है, लगता है कहीं ना कहीं ये क्लास आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट अवश्य किया करो, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट से ही मुझे नेक्स्ट क्लास बनाने का मोटिवेशन भी मिलेगा। पढ़ पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। Thank you, धन्यवाद।